हेलो my dear students, मेरा नाम है ramesh soni और आज मैं आया हूं लास्ट 1.5 डे का स्ट्रेटेजी लेके फॉर your May 22 exam. Sir May 22 के एग्जाम चल रहे हैं, 7 पेपर्स ऑलरेडी हो चुके हैं। सर हम एग्जॉस्टेड हैं, बाबा टेंशन मत लीजिए, लास्ट एग्जाम है, जोर लगा के पढ़ना है और अपने को क्लियर करना है इस अटेम्प्ट। डन सर। सुनिए, आपको आज, आज ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मे है, 28 और 29 को आपका एग्जाम है। ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मे आज आपको कस्टम्स कवर करना है। कस्टम्स में मैंने ए ग्रेडेड चैप्टर जो है बता दिया है, बी ग्रेडेड चैप्टर भी बता दिया है, सी ग्रेडेड चैप्टर्स भी बता दिए हैं। सर ए ग्रेडेड चैप्टर का क्या चांसेस है? मेरे को लगता है 90 टू 99% आना चाहिए एक question. B graded chapter 60-70% chance है, सी ग्रेडेड चैप्टर 30-40% चांस होता है, आ सकते हैं। ठीक है सर। ग्रेडिंग फॉर जीएसटी भी मैंने दिया है, फॉर कस्टम्स भी मैंने दिया है और एफटीपी, अ, एफटीपी का कोई ग्रेडिंग नहीं है, कस्टम्स का मैंने दे दिया है और जीएसटी का भी मैंने ग्रेडिंग चैप्टर वाइज दे दिया है। अब सुनिए, आज 27 को आप एक काम कीजिए, पहले एक कर-, काम कीजिएगा, ramesh soni dot com free resources में जाइएगा। फ्री रिसोर्सेज में एग्जाम स्टडी रिसोर्सेज है ca final may 22 के लिए, उसको डाउन-, डाउनलोड कर लीजिए। उसमें मैंने एडिशनल चार्ट, अमेंडमेंट चार्ट वगैरह डाल दिए हैं जो आपको हेल्प करेंगे इन क्विक रिवीजन। ठीक है सर, डन। अब आज आप क्या करने वाले हो, आज आप कस्टम्स एंड एफटीपी खत्म करोगे। कस्टम्स एंड एफटीपी अगर थके हुए हो, एक काम करो, प्लेलिस्ट उठाइए दोनों का, जो भी लैंग्वेज आपको समझ में आता है, जिसमें भी मजा आता है वो देख लीजिए, उसमें आप कस्टम्स कंप्लीट कर लीजिए। सर अगर मेरे को रिविजनरी देखने का मन नहीं है, बाबा कोई बात नहीं, चार्ट बुक या अपना समरी उठाइए और फटाफट पढ़ लीजिए। अब यहां मैंने हर एक चैप्टर वाइज भी बता दिया है कौन से कौन से सेक्शंस इंपॉर्टेंट है, कौन से कौन से सेक्शंस में अमेंडमेंट आया है, वो ग्रीन में मार्क्ड है, वो भी पढ़ लीजिएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा, वेयर हाउसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। मैंने वेयर हाउसिंग का वीडियो भी डाल दिया है, कंप्लीट वीडियो, डिटेल्ड वीडियो है, 1.5 के स्पीड में देखिएगा, जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। डन सर। आज 27 आपको फटाफट कंप्लीट करना है अपना कस्टम्स। उसके बाद 28 कल सुबह जब आप उठोगे, कल सुबह उठ के आपको स्टार्ट करना है जीएसटी। जीएसटी का इंग्लिश रिविजनरी का प्लेलिस्ट ये है, hindi रिविजनरी का प्लेलिस्ट भी मैंने कंप्लीट प्लेलिस्ट बना दिया है, हर एक चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट है। ठीक है सर, डन। अब सुनिए, अब चैप्टर वाइज क्या स्ट्रेटेजी रहेगा हमारा, समझ लीजिए। ये चैप्टर नंबर 1 सी ग्रेडेड है, तो एटलीस्ट इसमें ये सारे पॉइंट्स तो आपको रिवाइज करके जाना है। Supply chapter A plus graded chapters है जो मैंने लिख दिया है यहाँ पे कि सर एटलीस्ट ये सब पॉइंट कवर कर लीजिएगा। उसके बाद अगर आप देखोगे charge of GST, RCM entries, 95 वाली एंट्रीज, ये सब ए ग्रेडेड चैप्टर्स है, ए प्लस ग्रेडेड चैप्टर्स है, आपको छोड़ के नहीं जाना। ए प्लस तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, ए मतलब इंपॉर्टेंट हो गया। ठीक है सर, डन है। अब जहां जहां मैंने ग्रीन में लिख दिया है वो ग्रीन बेसिकली अमेंडमेंट का पार्ट है, उन पॉइंट्स को भी अच्छे से कवर करके जाइएगा। डन सर। मैंने सारे चैप्टर्स के लिए, हर एक चैप्टर के लिए मेरे को जो जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस लगे, एटलीस्ट जो आपको कवर करके ही जाना चाहिए वो बता दिया है। ठीक है, डन सर। उसके बाद 28 को आपका जीएसटी कंप्लीटली रिवाइज होना हो जाना चाहिए। थके हुए हो तो रिविजनरी वीडियो यूज कीजिए, थके हुए नहीं हो तो अपना समरी मटेरियल से या चार्ट बुक से पढ़ लीजिए। डन सर। उसके बाद 29 को जब सुबह उठोगे एफटीपी पढ़ना है। 29 को सुबह आपको एफटीपी पढ़ना है।
एफटीपी का इंग्लिश रिविजनरी ये रहा, hindi रिविजनरी दिसंबर 21 वाला रेफर करना है, प्लस amendment video रेफर कर लीजिएगा। डन सर। उसके बाद मैंने यहां पे यह भी लिख दिया है कि सर अब अगर आपका एफटीपी सुबह सुबह हो गया है 29 को, एक काम कीजिए मई 22 का अमेंडमेंट और दिसंबर 21 का अमेंडमेंट जो है वो एक बार क्विकली कवर कर लीजिए। उसका अमेंडमेंट मटेरियल मैंने एग्जाम के जो फ्री रिसोर्सेज है, बेसिकली ये जो ramesh soni डॉट कॉम में फ्री रिसोर्सेज है, इसमें एक फोल्डर डाला है, ये फोल्डर के अंदर वो मटेरियल भी मैंने डाल दिया है, रिविजन का अमेंडमेंट का मटेरियल जिसमें क्रक्स लिखा हुआ है एवरी अमेंडमेंट का, पढ़ लीजिएगा। डन। उसके बाद अगर टाइम मिले तो आरटीपी एक बार फटाफट देख लीजिएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा एग्जाम में, आपको एक बात का ध्यान रखना है एग्जाम में, हर एक पॉइंट के लिए, हर एक पॉइंट के लिए अच्छे से वर्किंग नोट लिख के आइएगा। टेबल अगर बना रहे हो, टेबल में हर एक पॉइंट के लिए वर्किंग नोट लिखेगा और अपना अजम्पशन, हर एक आंसर रिलेटेड अपना अजम्पशन अच्छे से लिख के आइएगा। समझ लीजिए कोई क्वेश्चन है जिसका आप देख रहे हो कि दो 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 ओपिनियन हो सकता है, तो पीपल एक बात का ध्यान रखिएगा, आपको अपना assumption correctly, genuine assumption correctly लिख के आना है। कोई मिस मत कीजिएगा अजम्पशन लिखने में, क्योंकि आजकल जो क्वेश्चन आते हैं उसमें दो दो अजम्पशन हो, अजम्पशन हो सकते हैं, आपको अजम्पशन प्रॉपरली लिख के आना है। डन सर, पॉइंट क्लियर है। यहां मैं अपना क्विक 1.5 डे strategy क्लोज करूंगा। एक बात का ध्यान रखिएगा, आप लोगों को दम लगा के, जोर लगा के पढ़ना है। दो दिन का बात है बेटा, मेहनत करेंगे और पास हो जाएंगे। यस सर, पॉइंट क्लियर है। All the best everyone, let's rock the exam. Sir मेरे को अगर कोई डाउट आ गया पढ़ने के समय, बाबा मेरा नंबर seven two five nine two seven six three six eight है, आप क्विकली मुझे एक मैसेज ड्रॉप कर सकते हो व्हाट्सएप या टेलीग्राम में। सर व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम में रिप्लाई नहीं आया तो कोई बात नहीं, फटाफट कॉल कर लीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए अवेलेबल हूं। लगाते हैं जोर और करते हैं exam pass. All the best guys, take care, love you all.